मुझे डिएडी सुपरमॉम सीजन 3 का विनर बनके बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खुशी हो रही है, क्यूंकि मैंने यह सोचा भी नहीं था कि मैं डिएडी सुपरमॉम सीजन 3 की विनर बनूगी, क्यूंकि मैंने यह सोचा था कि शैद मैं ओडिशन से भाहर हो जाओंगी, क्यूंकि मतलब इनका इतना गूंपिडेंस नहीं था जो अभी यहां पर आने के बाद जब मेरा सेलेक्षन हो गया, वर थेकह मैं अमसे मिलने के बाद बहुत गूंपिडेंस आया मेरेओ कि शाय और म मोले एधरी थू भर्मोम को और तीनों जजस को और हमारे स्नेपसर और वरतेका मैम की वज़े से और सोंचे मैं की वज़े से मैं बहूत हैं क्यू बोलना चाती है और सबसे एक सबसे बड़ें क्यों नहीं कि अज यहां पी हूँ थांक यू सोमच वो मेरी जरनी रही है वो बहुत ही खूबसूरत थी अब ही मैं चोबी साल की हूं तो चोबी साल में से तीन महीन निकले गोड़ा बीूटिफूल संदर थे बहुत ही मतलब ऐसे मुमेंट है जो मैं जिंदकी भर नहीं बूल सकती क्यों कि यहां पे इतनी रिस ही तरीट करते हैं तो वो खुषी के पल जो थे वो पर हमें तो यहां पर आप इने बारे में साथ दिया जो तीनों जजदे. अमारे साथ स włos सब्से बड़ा हात वंका रहा फो कं Krisch वो थे थो इच pada bizi तीने ब्यूटिफु जड़ों थी मातलब मैं बोलती वह मेरे भगवानने बहत ज्यादाइब खूब सूरत थी मेरे लिए जरनी मेरी जुन्हीं से पशलिश अगळे치 मुखण BBC सबसे ज्यादे ज्यादा मैं मिस्करने वाली हूं कि मेरी लिए बगवान है। और ऑसक lihat onаний के साथ मिलें करने का मुझा मिली है। कि मैंने ईंस सिkन स्फजाण किया तो उन्की वीडियो देख के ही स्वर्जाट किया था और अभी इस शौ में आने के बाद उनके साथ मिर इनको डांस करें का मुझा मिला और दुखी भी हूँ थोड़ी सी क्योंकि अभी मैं डी आइडी सुपरमॉम के फिनाले के बाद यहां से चली जाओंगी तो वर्टेका में में को बहुत ज्यादा मिस करने वाली हूँ बहुत ज्यादा यहां सुप्सान झात ह nuclear यह जड़के कि अधिका नी। फीयवैंस कं के असे लिए it possible ड्वार्ट करते हैं जानी हमें मैं तीन अज़्ाए उनके साथ का मंदे आइज्जा। पoa है जब पर्सक्राइब पहली बार पता लगा कि मेरे डांस गरू होने वाले वो होने वाले मेरे डांस गरू है तो मतलब मेरे खुशे का ठेकाना नहीं था कि मैं high कि मैं कि मैं उनके साथ कैसे डांस करूंगी कैसे उनको मैच Siya कि उनके साथ मेर को डांस करने का मोका मिल रहा है और मैं उनको बहुत जादा मिस्करने वाली है पिछले वर्बॉस तीन महिने की जन्नी में और वर्टे कम इम शड़प ली थी मैने वो सबसे बैस्ट मूमंट मेरे लिए और अभी जो फिनाले में में ने समीब स incent को स्टेज पे बुलाया वो भी मेरे लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट वो मिन था ये दो मिन मेरे लिए सबसे बेस्ट थे आपका पीवरेट अप्टर कुए है और कोश्चर में आप कॉन से अक्टर के साथ। अगर एक्टर्स की बात करें तो एक्टर्स मेरे फेविट हैं शाहिद कपूर सर जो मेरे को बहुत ज्यादा पसंद बहुत ज्यादा मैं सोच रहे थी कि इस डियादी सूपरमोम के मंच पे वो आए लेकिन यह पोसिबल नहीं हो पाया और मैं उनसे मिल नहीं पाई तो मतलब म प्रियोग्रफर्स में थे सबसे ज्यादा मेरे को पसंद जो है वो तो वर्तिकम है मैं लेकिन अगर उनसे थोड़ा सा अलग बात किया जाए उनको छोड़के तो रेमो सायर जो मेरे को बहुत अच्छे लगते हैं तो मैं उनके साथ करना चाहूंगी डांस इस शोर के बाद उसका यूज जो मैं मेरे बेटे के करियर और मेरे बेटे के फ्यूचर के लिए करना चाहूंगी क्योंकि इस से जादा बैस्ट यूज इन पैसो का हुई नहीं सकता तो मैं जितना भी हो सकेगा मैं मेरे बेटे के लिए करना चाहूंगी इन पैसो से मुझे मेरे लिए कुछ अब इस पूरी जीन के बारे में परिवार का क्या रियाक्शन है और वो कैसे इस चीन को मनाई इस खास तरीका तो मैं बता नहीं सकते हैं क्योंकि मेरे को खुद नहीं पता है में उन से काफी टाइम से मिली नहीं हूँ तो मतलब वो सभी बहुत खुश है बहुत जादा जनता के लिए मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगी कि अगर मैं यहां पर अभी फिनाले में वीनर हूँ तो सिर्फ आप लोगों की वज़े से हूँ अगर आप ना होते तो मैं नहीं होती तो मैं बहुत बहुत थैंक्यू बोलना चाहती हूँ दिल से शुक्रिया बोलना चाहत कि मैं D.I.D. Supermom Season 3 में वीनर बन सकूँ तो थैंक यू सो मच और बहुत सारा प्यार आपको मेरी तरफ से है थैंक यू कि मैं वीनर आपको में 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 वीनर